दोस्तों, जो ये चीज़ आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, देखिए कटोरे में जो चीज़ है, इस चीज़ का प्रयोग आप अपने अपराजिता के प्लांट में करेंगे तो आपके अपराजिता के प्लांट में अच्छी फ्लावरिंग होगी, जिस प्रकार से मेरे प्लांट में हो रही है। देखिए, ये देखिए इसमें कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है और इसकी ग्रोथ भी देखिए कितनी अच्छी हो रही है। अपराजिता से रिलेटेड वीडियो मैंने पहले भी बनाए हैं और एक आज वीडियो एक और बना रहा हूँ, क्योंकि जो ये चीज़ प्रयोग मैंने करी उसके बाद का रिजल्ट है ये। देखिए इसमें इतनी अच्छी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। तो इस चीज़ का प्रयोग कैसे करना है और किस टाइम में करना है और किस तरीके से पौधे को ये खाद देनी है, ये क्योंकि ये चीज़ जो है खाद के रूप में दी जाती है पौधे को, तो इस इसका प्रयोग आपको कैसे करना है ये मैं सब आपको वीडियो में पूरा बताऊंगा। आप वीडियो में बने रहिए और जो लोग मेरे चैनल में नए जुड़े हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, अपराजिता का जो प्लांट है ये ग्रोथ अच्छी कर लेगा अगर आप इसकी देखभाल अच्छे तरीके से करोगे और इसमें फ्लावरिंग भी आप भर भर के लोगे। अपराजिता का जो पौधा है ये बेल के रूप में पौधा होता है। ये जो बेल होती है ये देखिए कितने ऊपर को चढ़ रही है। देखिए अगर आपके पास जगह है तो इसको आप ज़मीन में भी लगा सकते हैं और अगर आपके पास जगह नहीं है तो देखिए आप इसको कोई भी गमले में लगाइए। मैंने इसको मिट्टी के गमले में लगाया क्योंकि मिट्टी का गमला ही आ, सही रहता है पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए। मिट्टी का गमला आप लेंगे अपराजिता के प्लांट के लिए तो आपको कम से कम 12 इंच का गमला चाहिए। अगर आप और बड़ा गमला लेंगे तो और प्लांट आपका अच्छी ग्रोथ करेगा। ये मेरा एक ही पौधा है, देखिए इसमें फिर कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो आप जब भी इस पौधे को लगाते हैं तो इसके लिए जो मिट्टी है वो अच्छी वेल ड्रेन्ड मिट्टी होनी चाहिए जिसमें पानी रुके ना। और इसमें जो है आप गोबर की खाद का यूज़ ज़रूर करें। अगर आपके पास गोबर की खाद नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट का यूज़ कर सकते हैं या आप किचन वेस्ट से जो तैयार करते हैं कंपोस्ट उसका भी यूज़ कर सकते हैं। उसका यूज़ आप हर आठ दस दिन में करेंगे इसमें तो पौधा जो है अच्छी ग्रोथ करेगा। और इस तरीके से आप, क्योंकि ये देखिए बेल रूपी पौधा होता है तो इस तरीके से आप इसमें सपोर्ट दे देंगे। देखिए जैसे मैंने दे रखे ये चार सपोर्ट दे रखे, आप एक पौधा लगाएंगे तो उसमें सपोर्ट देना ज़रूरी होता है क्योंकि जो सपोर्ट नहीं देंगे तो इसमें बेल ऊपर को नहीं चढ़ेगी और पौधा अच्छी ग्रोथ नहीं करेगा। तो अगर आप इसमें सपोर्ट देंगे इस तरीके से तो ये पौधा अच्छी ग्रोथ करेगा। अपराजिता का जो पौधा होता है अगर आपने ज़मीन में लगा रखा तब तो वो उसमें सपोर्ट देने की उसमें भी ज़रूरत पड़ती है, लेकिन आपने जब गमले में लगा रखा, क्योंकि कई लोगों की क्वेरीज होती है हम गमले में या कहीं भी पौधा लगाते हैं तो उसमें अच्छी फ्लावरिंग नहीं होती है, फूल उसमें नहीं आ पाते हैं और पौधा भी अच्छी ग्रोथ नहीं करता है। तो इसका जो तरीका है आप उसमें अच्छी फ्लावरिंग लेने का, उसमें आप खाद के अलावा जो गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट देते हैं, उसके अलावा आप एक्स्ट्रा जो खाद देते हैं, कई लोग जो है इसमें केमिकल खाद भी देते हैं, डीएपी डीएपी मैंने भी यूज़ करी थी, आ, लेकिन उसका रिजल्ट उतना हंड्रेड परसेंट उतना अच्छा नहीं रहता है। तो मैंने डीएपी के अलावा इसमें मैं जो खाद यूज़ करता हूँ जिसकी वजह से इसमें अच्छी फ्लावरिंग है, मैं आपको बताता हूँ। मैं ये देखिए, ये जो ये चीज़ आप देख रहे हैं, ये है जो मट्ठा होता है या दही होता है, दही का भी यूज़ कर सकते हैं। पहाड़ों में इसको हम गाय की छाछ कहते हैं, जो मट्ठे से बनाई जाती है, उसी को हम निकाल के देखिए करते हैं। इस, इसका यूज इस मैंने इसमें पौधे में करा। हर इसको तीसरे चौथे दिन मैंने इसको यूज करा तो उससे इसमें अच्छी फ्लावरिंग होगी और इसकी ग्रोथ भी अच्छी होने लगी। तो आप भी इस चीज़ का यूज करेंगे और किस तरीके से करना है मैं आपको बताता हूँ। इसका यूज करेंगे आप, आप जो अगर ये आपको नहीं मिल रहा है तो आप जो दही होता है गाय के दूध से जो दही जमाते हैं, आप गाय का दूध कहीं से लाते हैं या आप मार्केट से कहीं से दही लाते हैं तो उसका यूज भी कर सकते हैं। ये जो दही होता है, दही को आप लेंगे इतना, एक कटोरा दही लेंगे <clears throat> और एक बाल्टी में आप दो तीन लीटर पानी ले लेंगे। ये दही को जो है आप उस बाल्टी में जो पानी ले रखा उसमें पूरा मिला देंगे, पूरा मिक्स करके इस तरीके से आप इसको तीन चार दिन के लिए रख देंगे। तीन चार दिन के लिए इसको रखना है। ऊपर से इसमें जो है आप कोई तांबे का बर्तन यूज करते होंगे, तांबे का बर्तन आप जो यूज करते हैं कोई भी, तो उसमें तांबे का बर्तन इसमें डाल दीजिए। जो मैंने ये जो बना रखा है मिक्स, आप इसमें तांबे का बर्तन यूज करते हैं तो उसको तांबे के बर्तन को इसमें डाल दीजिए और इसको तीन दिन के लिए आप इसको छाया वाली जगह में रख दीजिए। तांबे के बर्तन में कई प्रकार के पौष्टिक तत्व होते हैं जो पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए होते हैं। तो आप फिर उसके बाद इसको तीन दिन बाद इसको यूज करेंगे। इस तरीके से इसको मिलाकर तीन दिन बाद इसको अपने पौधे की जो जड़ है, जो मिट्टी है, उसमें डालते रहेंगे। इस तरीके से डाल देंगे। ये अभी मैं इसलिए नहीं डाल रहा हूँ क्योंकि मैंने इसमें अभी तांबे का बर्तन यूज़ नहीं कर रखा। पहले जो बनाया था मैंने पूरा यूज कर लिया है, उसके बाद आपको बता रहा हूँ मैं कि इस तरीके से बनाएंगे आप और इसको तीन दिन बाद अपने पौधे की जो मिट्टी है उसमें यूज करेंगे। उसको यूज इतना करना है, देखिए आप इतना लेंगे इसको और जैसे आप पानी देते हैं पौधे में तो उस तरीके से इसको दे डाल देंगे इसके मिट्टी में, इस तरीके से डाल देंगे और हर चौथे या पाँचवें दिन इसको डालेंगे तो आपके पौधे में अच्छी ग्रोथ हो जाएगी और आपका पौधा कम से कम दस पंद्रह दिन में ही अच्छी ग्रोथ पा लेगा और इसमें फ्लावरिंग अच्छी होने लग जाएगी। तो कई लोगों की जो क्वेरीज होती है जो फूल नहीं आ रहे हैं तो वो आज दूर होगी होगी और इस तरीके से आप अपना कर बताइए, आगे को कमेंट करिए अगर आपने यूज़ करा इस तरीके से और आपके पौधे में अगर अच्छी ग्रोथ हुई है तो ज़रूर कमेंट करके बताएं हमारे पौधे में अच्छी ग्रोथ हो रही है। धन्यवाद।